नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Sankalp Adhyayan Classes Bulandshahr में। सात बजे, सात बज के तीस मिनट पर हमारी जो क्लास रही वह क्लास रही है जैन धर्म बत, उसमें बताया गया है। तो अगर आपने नहीं देखी है तो प्राचीन भारतीय इतिहास की वह क्लास है जो सामान्य अध्ययन से संबंधित है, तो उस क्लास को ज़रूर देख लीजिए। अब साढ़े आठ बजे से हमारी ये क्लास ग्रामीण परिवेश की जो थ्योरेटिकल है ये शुरू हो रही है। तो जैसे ही ये चैप्टर कंप्लीट होता है तो इसके बाद में ग्रामीण परिवेश के जो महत्वपूर्ण प्रश्न हैं उनको लेकर हम इसी आठ बजकर तीस मिनट पर आपके सामने उपस्थित होंगे। ग्रामीण परिवेश में अब तक हमने जो पढ़ा, देखिए अब तक हमने जो पढ़ा है ग्रामीण परिवेश में, ये देख लेते हैं कहाँ तक हमारा हो गया है। तो ये यहाँ तक हमारा हो गया था ग्रामीण विकास परिवर्तन समस्याएँ। अब आगे जो टॉपिक होगा वह टॉपिक होगा ग्रामीण समुदाय का समाजशास्त्रीय महत्व। तो आज की जो क्लास रहेगी वह यहाँ से शुरू होगी, ग्रामीण समुदाय का समाजशास्त्रीय महत्व। समाजशास्त्रीय महत्व क्या है ग्रामीण समुदाय का? देखिए जो पूरा समाज है वह गाँव से बनकर चला है। आज भी नगर, नगर की एक परिभाषा अगर आप हम ये समझें तो जहाँ भी 10 लाख से अधिक आबादी है उस क्षेत्र को नगर क्षेत्र कहा जाता है। 10 लाख से कम का जो क्षेत्र है वह नगर क्षेत्र नहीं होता। तो जो भी नगर आदि बने हैं वह सभी कहाँ से बने हैं? गाँव का विकास होता गया और उसके बाद में वह नगरों में बदलते चले गए। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो जो ग्रामीण भारत में ग्रामीण समुदाय है ये बहुत ज़्यादा है। छः लाख चालीस हज़ार नौ सौ तीस गांव भारत में हैं 2011 की जनगणना के अनुसार। तो गांव में भारत की अधिकतर जनसंख्या निवास करती है। तो अब हम बात करेंगे ग्रामीण समुदाय का समाजशास्त्रीय महत्व, हमारा ये टॉपिक है और इसमें कुछ महत्वपूर्ण सिद्धांत हैं, उन सिद्धांतों की चर्चा करेंगे। यहाँ पर चार ऐसे महत्व हमने बताए हैं, उन चार महत्वों के बा-, को बारी-बारी से उन पर डिस्कशन करेंगे आज की इस क्लास में। तो फटाफट से जो क्लास में नहीं है क्लास में आ जाइए और जल्दी से जल्दी क्लास को ज्वाइन कर लीजिए। और जो क्लास में है चैनल को सब्सक्राइब अगर अभी तक नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। इससे होता क्या है, जो बेल आइकन को प्रेस करने के लिए बोला जाता है कि इसको करने से होगा क्या कि जब भी हमारी कोई क्लास होगी और उस क्लास का आपके पास में जब आप सब्सक्राइब कर लेंगे, जो बेल नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन है उसको प्रेस कर देंगे तो आपके पास में हमारी क्लास का जो नोटिफिकेशन है, जो जानकारी है कि कब क्लास होगी, उसकी जानकारी आप तक पहुँच जाएगी। तो इसलिए आप उसको बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करें अगर क्लास अच्छी लगे तो। फटाफट से क्लास में आ जाइए। यहाँ पर सबसे पहले हम बात जो करेंगे वह करेंगे ग्राम समाज की मौलिक इकाई है। ये महत्व है ग्राम का, ये गाँव का महत्व है कि गाँव को क्या माना गया है कि ये समाज की मौलिक इकाई है। इसका कारण क्या है? देखिए, आज से नहीं, जब पाषाण काल से, और पाषाण काल में जो मानव था वह एक आखेटक था। अपने भोजन के लिए, भोजन के लिए वह क्या करता था, वह शिकार करता था। शिकार करते करते, आखेट करते करते वह कहीं भी जाकर, जो उसका खाना बदोश जीवन था, कहीं भी जाता था, जहाँ भी उसको शिकार मिल गया वहाँ खाया और वहीं रुक गया। आगे फिर चला, शिकार मिला, जहाँ पर भी शिकार मिला वहाँ खाया और फिर वहाँ पर ठहर गया। इस तरह उसका कोई स्थायी निवास नहीं था। लेकिन जब धीरे धीरे जो ग्राम, जो वह व्यक्ति था, जो आदिवासी था, उसने क्या काम किया, जो आदि मानव था, माफ कीजिए, जो आदि मानव था, तो उस आदि मानव ने क्या काम किया कि धीरे धीरे आग का आविष्कार हुआ, कृषि का आविष्कार किया उसने, और कृषि के आविष्कार के बाद वह उस भूमि से बंध गया जहाँ पर वह कृषि करने लगा, और धीरे धीरे वहाँ पर उसने अपनी बस्तियाँ बसानी शुरू कर दी। और उन बस्तियों के बसने के बाद में वहाँ पर क्या हुआ, उसने एक जो एक गाँव का, या एक तरह से हम कह सकते हैं कि एक ऐसा स्थान नियत हो गया कि जहाँ पर वह कृषि करता और अपना जीवन यापन करता। धीरे धीरे पशुपालन भी करने लगा, पशुओं को पालने भी लगा। इस तरह से उसने अपना विकास किया। और ये जो विकास है, ये जो विकास है कहाँ कहाँ से चला, इसकी शुरुआत हुई गाँवों से। तो गाँव में धीरे धीरे क्या हुआ, वह गाँव बस्तियाँ बसाने लगे और उन बस्तियों में यानी कि गाँव इस तरह से बसे और उनमें वह कृषि के माध्यम से अपना जीवन यापन करते रहे। इससे क्या हुआ कि जो गाँव के विकास के बाद में नगरों का कस्बे आदि बदलते हुए नगर आदि बनते चले गए। तो कहीं ना कहीं जो मौलिक इकाई की अगर हम बात करते हैं तो इस समाज को बदलने के लिए, जो समाज के लिए जो महत्वपूर्ण है, ग्राम जो क्या है समाज की मौलिक इकाई है, क्योंकि समाज यहीं से समाज में ठहराव आया है, यहीं से समाज एक निश्चित स्थान के लिए बंधित हुआ है और यहीं से समाज बना है। क्योंकि खाना बदोश जीवन था, जो आदि मानव था, खाना बदोश जीवन था, जहाँ पर भी शिकार मिला वहाँ वह रुक गया। तो इस प्रकार से जब उसको स्थायी कृषि ने उसको स्थायी एक स्थान दिया, तो जिससे उसने वहाँ पर बस्तियाँ बसाई और ग्राम वहाँ से गाँव बने और गाँव से फिर इसी प्रकार से नगर बनते चले गए। तो कहीं ना कहीं जो गाँव है वह समाज की मौलिक इकाई है। चलिए अगले पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। अगला पॉइंट है जो दूसरे नंबर का है ये, ग्राम प्राचीन संस्कृति के संवाहक हैं। देखिए, प्राचीन संस्कृति के संवाहक क्यों हैं? क्योंकि आज भी आप गाँव में जाओगे तो गाँव में जाकर देखोगे कि वहाँ के जो लोग हैं, जो उनके रीति रिवाज हैं, जो उनकी रूढ़ियाँ हैं, जो उनकी प्रथाएँ हैं, वह उनको आज भी सर्वाधिक मानते हैं। बेशक विज्ञान के इस दौर में आज वह भी विज्ञान को अच्छे से समझते हैं, लेकिन आज भी वह जो अपने, जो उनके नियम हैं, जो उनकी रूढ़ियाँ हैं, जो उनकी रीतियाँ हैं, जो उनकी प्रथाएँ हैं, उनको वह छोड़ना नहीं चाहते। आज भी बेशक वे गाँव से नगर में आ गए हैं, लेकिन अपनी जो प्रथाएँ चली आ रही हैं, उन प्रथाओं को वह आज भी लागू करते हैं। तो कहीं ना कहीं जो ग्राम है, ये प्राचीन संस्कृति को एक तरह से सजोए हुए हैं और इस धरोहर को आगे तक ले जाने के लिए जो आगे आने वाली पीढ़ियाँ हैं, उन तक पहुँचाने में अपना महत्वपूर्ण योगदान दे रहे हैं। तो कहीं ना कहीं तो ग्राम क्या है इस तरह से, ये संस्कृति के संवाहक हैं, उसको आगे तक ले जा रहे हैं, नई पीढ़ी तक पहुँचा रहे हैं। इसलिए इस ग्रामीण समुदाय का बहुत ज़्यादा महत्व है। तीसरा पॉइंट आता है हमारा, जो तीसरा पॉइंट है ये है ग्राम समाज के आर्थिक जीवन का आधार। देखिए, गाँव समाज के आर्थिक जीवन का आधार कैसे हो सकते हैं? क्योंकि गाँव में क्या होता है, कृषि होती है, पशुपालन होता है। अब मैं इन दो पॉइंट्स को ही आपको समझाऊँगा। कृषि में जूट की खेती भी होती है, कपास की खेती भी होती है और जो खाद्यान्न है उनकी खेती भी होती है। तो कहीं ना कहीं जो रॉ मटेरियल है, अगर कोई भी उद्योग धंधा है, कोई भी औद्योगिक इकाई है, उसके लिए सबसे ज़्यादा आवश्यक क्या है? रॉ मटेरियल, यानी कि कच्चा माल। अब वह कच्चा माल कहाँ से उपलब्ध होता है? तो वह कच्चा माल इन्हीं किसानों के जो ग्रामीण हैं उनके खेतों के माध्यम से वहाँ तक पहुँचता है। अगर जूट है तो जूट भी खेतों में होगा और उसके बाद में जूट से तरह तरह के जो सामान हैं, थैले या जो कारपेट आदि हैं वह बनेंगे। तो वह कहाँ फैक्ट्री या औद्योगिक इकाई में बनेंगे, लेकिन उसका जो कच्चा माल है वह कहाँ से मिलेगा? गाँव से मिलेगा। इसी प्रकार से जब ग्रामीण लोग पशुपालन करते हैं तो पशुपालन में जो दूध होता है, दूध से क्या होता है, डेयरी उद्योग को बढ़ावा मिलता है। डेयरी उद्योग बढ़ेगा तो पनीर, दही, छाछ और दूध और दूध से जितने बनने वाले भी प्रोडक्ट हैं, जो आज बड़ी-बड़ी कंपनियां, जो बड़ी-बड़ी कंपनियां हैं उनको बना रही हैं, औद्योगिक इकाई चल रही हैं शहरों में, वह सभी किसके ऊपर बेस्ड हैं? वह दूध के ऊपर बेस्ड है। और दूध कहाँ से? ग्रामीण क्षेत्रों से दूध आता है। तो इस तरह से ये पूरे जो समाज की, पूरे समाज की जो पूरी अर्थव्यवस्था है, उस अर्थव्यवस्था को, जो आर्थिक जीवन है, उसको संभाले हुए हैं। तो यहाँ से आप ये समझिए, चाहे वे पशुपालन हो, मछली पालन हो, कुटीर उद्योग हो, ये सब गाँवों से अधिकतर चल रहे हैं। तो इस तरह से ये आर्थिक जीवन का क्या है, आधार है। तो हमारा तीसरा पॉइंट भी आई होप आपको समझ में आ गया होगा।
अगर अब भी समझ में ना आए तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए। नेक्स्ट जब क्लास होगी तो मैं उस क्लास में आपको ये पॉइंट जरूर समझाऊँगा। देखिए जो फोर्थ पॉइंट है ये है ग्राम प्रजातंत्र का प्रारंभिक एवं आदर्श रूप है। चलिए देखिए गाँव क्या है, प्रजातंत्र का प्रारंभिक और आदर्श रूप है। कैसे प्रजातंत्र का ये प्रारंभिक और आदर्श रूप है? गाँव में कुछ मामलों जैसे कि युद्ध आदि को छोड़कर बाकी बहुत सारे ऐसे कार्य होते थे जिन पर जो ग्राम की पंचायत होती है स्वयं निर्णय लेती है। तो कहीं ना कहीं वहां पर पंच आदि का आपने नाम सुना होगा, पंच को गांव में परमेश्वर भी बोला जाता है, पंच परमेश्वर। उसका कारण ये होता था कि वहां के जो कोर्ट केस के मामले हैं अधिकतर गांव की पंचायती ही उनको सॉल्व कर लेती थी। तो इस तरह से ये जो प्रजातंत्र है वहां पर एक दूसरे की बातों को सुनना और उन पर निर्णय देना ये पंचायत का कार्य होता था और पंचायत इस कार्य को भली भांति अच्छी तरह से सॉल्व कर लेती थी और वहां पर एक निष्पक्ष निर्णय देने का कार्य भी करती थी। तो एक तरह से वहां पर ये प्रजातंत्र का जो आदर्श रूप गांव में देखने को मिलता है। तो इस तरह से समाज में प्रजातंत्र कैसे पले बढ़े, कैसे विस्तार हो, कैसे उसका विकास हो, ये अगर देखना है तो उन गांवों में जाकर आप देखिए जहां पर जो प्रजातंत्र के रूप में आप एक दूसरे का जो संवाद है उसको देखते हो, एक दूसरे के प्रति सम्मान देखते हो, तो ये सब आपको कहाँ मिलेगा, ग्रामीण समुदाय में मिलेगा। चलिए यहाँ ये चारों पॉइंट हमारे पूरे हो गए और अगर किसी को यहाँ पर कोई भी डाउट है तो वह अपना डाउट हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकता है। निश्चित आपको नेक्स्ट क्लास में उससे संबंधित जानकारी दी जाएगी। चलिए अब हम बढ़ते हैं अगले पॉइंट की तरफ। देखिए यहाँ तक जितना पढ़ा अब तक, कल से लेकर आज तक हमने जो भी ये पढ़ा है उससे संबंधित हमें जो महत्वपूर्ण पॉइंट्स मिले मैं उनको यहाँ आपके बीच में साझा कर रहा हूँ। जैसे कि सबसे पहले तो ये जो ग्राम शब्द का एक प्रश्न बन सकता है इससे कि जो ग्राम शब्द है, ये जो ग्राम शब्द है, इस शब्द का सर्वप्रथम जो उल्लेख हुआ है कहाँ पर हुआ है, वैदिक साहित्य में हुआ है। मैंने बता दिया कि जो ऋग्वैदिक काल में ग्राम शब्द का उपयोग हुआ, जो 1500 से 1000 ईसा पूर्व का जो समय है वह ऋग्वैदिक काल का समय माना जाता है और 1000 से 600 ईसा पूर्व का समय उत्तर वैदिक काल का समय कहा जाता है। तो कुल मिलाकर ये वैदिक सभ्यता का समय है और इसी समय पर, क्योंकि ये ग्रामीण सभ्यता थी और इसी समय पर जो ग्राम शब्द है इस शब्द का उपयोग वेद आदि में किया गया है, तो इसलिए वैदिक साहित्यों में ग्रामीण शब्द यानी ग्राम शब्द का ये उपयोग मिलता है।
चलिए अगला पॉइंट है, ग्राम क्या है? समाज के स्थलों को मकान की बनावट। ग्राम समाज के स्थलों को मकान की बनावट, जनसंख्या, जनसंख्या के मैंने बताया 10 लाख से यदि कम जनसंख्या है, अधिक है तो नगर है, कम है तो ग्राम है। प्रशासन आदि के आधार पर पूर्वा, अब देखिए पूर्वा सबसे छोटा, उसके बाद में जब जनसंख्या बढ़ी तो वह गांव हो गया, और अगर गांव से भी अधिक जनसंख्या हो गई तो कस्बा, और अगर कस्बे यानी कि 10 लाख से ऊपर है तो वह नगर बनता चला जाएगा। इसी प्रकार से विकास हो, होगा। ग्रामीण समाज को खेतीहर समाज भी कहा जाता है। प्रश्न बन सकता है कि ग्रामीण समाज को निम्न में से क्या कहा जाता है, कई विकल्प हो सकते हैं, उसमें एक खेतीहर विकल्प आपको मिलेगा तो आपको यही सही लगाना है, खेतीहर समाज भी कहा जाता है। फिर पॉइंट आता है कि 2011 की जनगणना के आधार पर, मैं इसको कई बार बता चुका हूं, छह लाख चालीस हजार नौ सौ तीस गांवों में लगभग अड़सठ दशमलव आठ नौ प्रतिशत, करीब करीब ये माने तो तिरासी दशमलव तीन करोड़ जो जनसंख्या है वह गांवों में निवास करते हैं। करीब 68.89% जो पॉपुलेशन है इंडिया की वो गांवों में निवास करती है, ग्रामीण है। ठीक है, नेक्स्ट है ग्राम समाज की क्या है, मौलिक इकाई है। इस पॉइंट पर चर्चा हो चुकी है, ग्राम समाज की मौलिक इकाई है। फिर है कार्य निष्पक्षता के कारण, जो कार्य में निष्पक्षता होती है उसके कारण ग्रामीण जो ग्राम है उसकी स्वशासन व्यवस्था में पंच को परमेश्वर कहा जाता है। स्वशासन व्यवस्था में ग्राम में जो पंच होते हैं उनको पंच परमेश्वर कहा जाता है। ठीक है, आगे पॉइंट है महाजनी प्रथा का उल्लेख, ध्यान रखिए महत्वपूर्ण है। महाजनी प्रथा का जो उल्लेख है वह कहां मिलता है? देखिए उल्लेख है शतपथ ब्राह्मण है। जब हमने वैदिक सभ्यता के बारे में जानकारी दी तो यहाँ पर शतपथ ब्राह्मण भी जो एक वेद है जिससे संबंधित है। अगर आपने क्लास नहीं देखी है तो क्लास को जरूर देख लीजिए, आपको क्लियर हो जाएगा। शतपथ ब्राह्मण में जो प्राचीन ग्रंथ है, ये ब्राह्मण है, इनमें से जो प्राचीन ब्राह्मण ग्रंथ है ये इसके लेखक क्या हैं? याज्ञवल्क्य। इन इसमें किसका उल्लेख मिलता है? महाजनी प्रथा का सर्वप्रथम उल्लेख मिलता है। ध्यान रखिए महाजनी प्रथा का सर्वप्रथम उल्लेख किसमें मिलता है? शतपथ ब्राह्मण में। ठीक है, यहां तक क्लियर, कोई डाउट किसी को? अगर डाउट नहीं है तो हम आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। चलिए आगे बढ़ जाते हैं।
नगर एवं नगरीयकरण, यहाँ तक ग्राम के बारे में हमने बात की, अब हम बात करेंगे नगरीय एवं नगरीयकरण। तो नगर एवं नगरीयकरण पर हम बात कर रहे हैं। नगर या नगरीय क्षेत्र ऐसी जगह, ऐसी जगह जहाँ जनसंख्या घनत्व, देखिए मुख्य बात कहाँ पर आ जाती है, जनसंख्या पर। जहाँ पर क्या जनसंख्या घनत्व मानवीय क्रियाकलापों और अन्य सुविधाएँ आसपास के जो शहरों के आसपास की जगह अधिक होती है, इस उनके पास में शहरों के आसपास जगह अधिक होती है, अन्य सुविधाएँ होती हैं। और नगर क्षेत्र में कम से कम, मुख्य बात ध्यान रखने वाली है, कम से कम 10 लाख की आबादी अगर होगी तभी वह क्या कहा जाएगा, तभी वह नगर कहा जाएगा, तभी उसे नगर क्षेत्र में गिना जाएगा। ठीक है, नगर क्षेत्रों का भौतिक विस्तार या उसके क्षेत्रफल, जनसंख्या आदि में बेतहाशा वृद्धि, अगर उसमें लगातार वृद्धि हो रही है, भौतिक विस्तार हो रहा है, जल्दी जल्दी मकान बन रहे हैं, उनके क्षेत्रफल में भी विस्तार हो रहा है और जनसंख्या भी बढ़ रही है, तो इन सभी कंडीशन में जो, जो ये कंडीशन है उसमें न, उस कंडीशन को, उस परिस्थिति को, उस परिवर्तन को क्या कहा जाएगा, नगरीयकरण, नगरीयकरण कहा जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। नगर की परिभाषा को विभिन्न विद्वानों ने अपने अपने अनुसार परिभाषित किया है। कुछ ने ग्रामीण जनसंख्या के विपरीत परिभाषित किया है, जो ग्रामीण जनसंख्या है उसके विपरीत नगर को रखा है। किंग्सले डेविस के अनुसार, एक विद्वान हुए हैं किंग्सले डेविस, इनके अनुसार क्या है, नगर एक ऐसा समुदाय है, ध्यान रखिए परिभाषाएँ जरूर ध्यान में रखिए, यहाँ पर जो परीक्षा में कोई भी परिभाषा दी जा सकती है आपको, चाहे वह लेखपाल की परीक्षा है, कोई भी चकबंदी ऑफिसर, कोई भी परीक्षा है जहाँ पर भी ग्रामीण परिवेश है, वहाँ पर आपको एक परिभाषा दी जा सकती है और नीचे चार विकल्प दिए जा सकते हैं किसकी ये परिभाषा है, तो इसलिए जरूर ध्यान रखिए, बिल्कुल मिस ना करें इसे। नगर एक ऐसा समुदाय है, ये मानते हैं किंग्सले डेविस कि नगर क्या एक ऐसा समुदाय है जो सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक विभिन्नताओं से युक्त होता है। इसमें सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक विभिन्नताएँ होती हैं, उनसे परिपूर्ण होता, उनसे युक्त होता है, तथा वह कृत्रिमता, व्यक्तिवादी, प्रतिस्पर्धा, ध्यान रखिए तीन शब्द, कृत्रिमता, व्यक्तिवादी, व्यक्तिवादी और प्रतिस्पर्धा तथा घनी जनसंख्या के कारण नियंत्रण के औपचारिक साधनों के द्वारा संगठित होता है। जो नियमों के कारण नियंत्रण के जो औपचारिक साधन है उनके द्वारा संगठित होता है। ये किसने कहा है? ये किंग्सले डेविस ने कहा है, ध्यान रखिए।
विलकॉक्स भी कहते हैं इसके बारे में, वो क्या कहते हैं कि नगर का क्या अर्थ है, क्या आश्रय है कि उस प्रदेश से होता है जहाँ प्रति वर्ग मील जनसंख्या का घनत्व एक हजार व्यक्तियों से अधिक हो। ये मानते हैं, विलकॉक्स मानते हैं कि नगर क्या है जहाँ पर प्रति वर्ग मील यानी कि एक वर्ग मील में जनसंख्या का घनत्व एक हजार व्यक्तियों से यदि अधिक है तो वह क्या है व्यवहारिक रूप से, और यहाँ पर व्यवहारिक रूप से कृषि भी ना होती हो, मतलब कोई कोई कर रहा हो अलग बात है, लेकिन मुख्यतः कृषि ना होती हो व्यवहारिक रूप से, तो उसको विलकॉक्स ने क्या माना है कि वह नगर है। ध्यान रखिए दोनों परिभाषाएँ बिल्कुल अलग हैं, दोनों पर वे विलकॉक्स की और किंग्सले डेविस की दोनों बिल्कुल अलग हैं, शब्द अलग हैं, तो इनको ध्यान रख लीजिए। चलिए आगे बात करते हैं। अब हम ग्रामीण और नगरीय समुदाय में मुख्य अंतर क्या है उनको भी समझेंगे। आधार क्या है, किस आधार पर क्या अंतर है उसको रखते हुए देखिए, सबसे पहले जो ग्रामीण है यहाँ पर और यहाँ पर है नगरीय समुदाय। मैं एक एक लाइन को समझा दूँगा आपको, आप समझते चलिए। सबसे पहले जनसंख्या के आधार पर अगर हम देखें तो जनसंख्या जो गाँव में होती है कम होती है और जनसंख्या में एक रूपता व सजाय सजातीयता पाई जाती है। और इनमें क्या होता है, देखिए जो यहाँ पर जो जनसंख्या होगी उसमें एक रूपता होगी, सब एक जैसे ही होंगे लोग, सबका एक ही विचार होगा, लगभग लगभग एक जैसे विचारों के अधिकतर गाँव में मिलेंगे और उनमें सजातीय एक जाति, अधिकतर एक जाति आदि से वहाँ होते हैं गाँव में। और जबकि जो नगरीय समुदाय है यहाँ पर जनसंख्या क्या होती है, अधिक होती है और जनसंख्या में विभिन्नता भी मिलती है, एक सजातीय नहीं होंगे, अलग-अलग विभिन्न, कोई कहीं से कोई कहीं से इस तरह से मिलेंगे और बहुलता भी यहाँ पर होती, अधिकता भी होती है। दूसरा पॉइंट है व्यवसाय। जो ग्रामीण है उनका मुख्यतः व्यवसाय कृषि एवं पशुपालन, कृषि और पशुपालन को हम मिश्रित कृषि कहते हैं, मिश्रित कृषि। तो ये जो व्यवसाय है ये ग्रामीण व्यवसाय है। वहीं कृषि के अलावा, कृषि के अलावा वाणिज्य, व्यापार और वस्तु निर्माण कार्य ये गाँव में नहीं, ये कहाँ होता है, नगरों में होता है। तो ये नगरों की विशेषता है, इसके अलावा, कृषि के अलावा। परिवार की बात कर लेते हैं तो जो ग्रामीण परिवार है ये एकांकी परिवार की यहाँ पर बहुलता होती है। एकांकी मतलब यहाँ पर एकांकी परिवार की बहुलता नहीं होती, एकांकी परिवार कम होते हैं, जबकि एकांकी परिवार की बहुलता कहाँ पर होती है, जो नगरीय क्षेत्र है, यहाँ पर नहीं है, ध्यान रखिए। एकांकी परिवार की बहुलता नहीं होती, वहाँ पर क्या चलता है, जो पीढ़ी दर पीढ़ी चले आ रहे हैं इस तरह से वहाँ पर जो पूरे कुटुंब को साथ लेके चलते हैं, जबकि एकांकी परिवार नहीं होता।
विवाह को देखें तो यहाँ पर गाँव वगैरह में अंतर विवाह का प्रचलन तथा विवाह में परिवार के सदस्यों एवं रिश्तेदारों का महत्व होता है। और जबकि शहरों में एकांकी परिवार की बहुलता, प्रेम और अंतरजातीय विवाह का प्रचलन अधिक होता है। विवाह में परिवार के सभी सदस्यों एवं रिश्तेदारों के का जो महत्व है वह भी कम होता है। महिलाओं की स्थिति देखें तो जो ग्रामीण समाज है उसमें महिलाओं की स्थिति में निम्न है, पर्दा प्रथा चलती है का प्रचलन रहता है और अशिक्षित हैं अधिकतर महिलाएँ। जबकि शहरों में क्या होता है, यानी कि नगरों में क्या होता है, उच्च शिक्षा है, उच्च शिक्षा स्थिति है, शिक्षित तथा स्वतंत्र महिलाएँ हैं। महिलाएँ क्या हैं, शिक्षित भी हैं और स्वतंत्र भी हैं। सामाजिक स्तरीकरण की बात करें तो ये जाति के आधार पर इसमें समाज बटा हुआ होता है एक तरह से, जबकि जो नगर हैं उसमें वर्ग के आधार पर जो जितनी अर्निंग कर रहा है, जिस हिसाब से जॉब कर रहा है उस हिसाब से उसका अपना स्टेटस होगा, तो वहाँ वर्ग के हिसाब से बटे हुए हैं नगरों में, जबकि गाँव में जाति के हिसाब से बटे हुए हैं। जो नगर हैं उनमें जो उनका प्रोफेशन है, जो उनका व्यवसाय या कार्य है उसके आधार पर वह बटे हुए हैं, जाति के आधार पर नहीं। जबकि गाँव में जाति के आधार पर उनका जो एक स्तर स्तरीकरण है, स्तर है उनका। चलिए आगे बात करेंगे। सामाजिक दृष्टिकोण के हिसाब से देखें तो, जो सामाजिक दृष्टिकोण के हिसाब से देखें तो सरल और सीधा भाग्यवादी होते हैं, अंधविश्वासी भी होते हैं जो ग्रामीण होते हैं, गाँव से संबंधित होते हैं, आडंबर रहित, आडंबर नहीं होता, दिखावटीपना नहीं होता उनमें, और कृत्रिमता से दूर होते हैं। जो कुछ है रियल है, फैक्ट है, कृत्रिमता से दूर होंगे, लेकिन सरल होते हैं, सीधे होते हैं, भाग्य को महत्व देते हैं और अंधविश्वास आदि से भी जुड़े होते हैं, आडंबर आदि को भी मान, आडंबर आदि से रहित होते हैं। जबकि जो नगर से संबंधित हैं वे जटिल उनका जीवन होता है, तार्किकता होती है, लॉजिकल होते हैं, वैज्ञानिकता उनके अंतर्गत होती है, हर चीज़ को वे विज्ञान के नज़रिए से देखते हैं, कृत्रिमता पर वह आधारित अधिक होते हैं। देखिए धर्म और विज्ञान और तर्क, इस के आधार पर देखें तो धर्म और धर्म एवं विश्वास का महत्व है यहाँ पर, विज्ञान और तर्क का कम महत्व होता है। ये धर्म और विश्वास, जो विश्वास आस्था है उसको महत्व देते हैं ग्रामीण, जबकि जो विज्ञान है उसको कम महत्व देते हैं। वहीं जो नगर नगर से हैं वह धर्म के स्थान पर विज्ञान तथा विश्वास के स्थान पर तर्क को महत्व देते हैं, ये ध्यान रखिए। अब शिक्षा की बात कर लेते हैं फटाफट से। तो अशिक्षित तथा कम शिक्षित होते हैं, या तो अशिक्षित होंगे ग्रामीण या कम शिक्षित होते हैं, लेकिन वहीं शिक्षित और उच्च शिक्षित मिलेंगे नगरों में। सांस्कृतिक जीवन को देखें तो ये सांस्कृतिक जीवन इनका स्थिर होता है, जबकि इनका सांस्कृतिक जीवन परिवर्तनशील होता है नगर वालों का। क्यों होता है? क्योंकि वह विज्ञान के नज़रिए से देखते हैं, कुछ धीरे धीरे उनको जो उनके सांस्कृतिक कार्य चले आ रहे हैं उनको धीरे धीरे वो छोड़ते भी चले जाते हैं, उनमें परिवर्तन भी करते रहते हैं। लेकिन जो ग्रामीण हैं वे सांस्कृतिक जीवन में कोई परिवर्तन नहीं करते, उनका जो सांस्कृतिक जीवन होता है स्थिर होता है। ठीक है, हम की भावना या सामुदायिक भावना, देखिए सामुदायिक भावना या हम की भावना गाँव में होती है, बिल्कुल होती है, जबकि सामुदायिक भावना हम की भावना शहरों में कम होती है, क्योंकि उनको अपने से मतलब होता है, इतना अधिक नहीं होता कि गाँव में तो अगर किसी को कहीं कुछ प्रॉब्लम होती तो पूरे गाँव के लोग क्या हो जाते हैं, उसके प्रति समर्पित हो जाते हैं, जबकि शहरों में यानी कि नगरों में ऐसा देखने को कम मिलता है। चलिए सामाजिक संबंध, देखिए प्राथमिक और अनौपचारिक संबंध होते हैं, कोई औपचारिक संबंध नहीं होते, जबकि नगरों में क्या होते हैं, उसमें द्वितीयक तथा औपचारिक संबंध होते हैं, जहाँ मतलब है वहाँ संबंध रखे जाएँगे, और वह कैसे होंगे, औपचारिक होंगे। ऐसा नहीं कि बैठ के खाना खा रहे एक साथ ही, तो वहाँ औपचारिक संबंध कम मिलते हैं, जो औपचारिक संबंध हैं वह नगरों में कम मिलेंगे, गाँवों में जो अनौपचारिक संबंध है वह अधिक मिलते हैं। सामाजिक नियंत्रण के अकॉर्डिंग देखें तो धर्म, परंपरा, परिवार तथा रीति रिवाज आदि द्वारा अनौपचारिक यहाँ पर नियंत्रण होता है। अनौपचारिक होता है नियंत्रण, औपचारिक नहीं, अनौपचारिक। धर्म, परंपरा, परिवार, रीति रिवाज आदि के द्वारा अनौपचारिक परिवर्तन होता है। जबकि यहाँ पर सामाजिक नियंत्रण कैसा होगा, देखिए यहाँ कोई कंट्रोल नहीं कर रहा, लेकिन जो उनके रीति रिवाज हैं उसके अकॉर्डिंग वे अपने आप को कंट्रोल करे हुए हैं। जबकि जो नगर है वहाँ पर पुलिस, कानून, जेल, न्याय आदि के द्वारा औपचारिक नियंत्रण होता है। ध्यान रखिए, गाँव में इस तरह की आवश्यकता नहीं पड़ती, जबकि नगरों में जो औपचारिक नियंत्रण की, समाज के नियंत्रण की, समाज को सही चलाने के लिए पुलिस, कानून, जेल आदि की आवश्यकता अधिक पड़ती है। सामाजिक अंतःक्रिया, देखिए प्रत्यक्ष सहयोग यहाँ पर दिया जाता है गाँव में, और कम संपर्क अर्थात कम संपर्क अर्थात संपर्क क्षेत्र छोटा होता है उनका, क्योंकि छोटा गाँव है, इधर से पहुँचे उधर पहुँच गए, पूरब से पश्चिम, उत्तर से दक्षिण कब पहुँच जाए तो इतना ज़्यादा बड़ा नहीं होता। जबकि जो नगर है वह बड़े होते हैं और उनका जो सहयोग भी होगा अप्रत्यक्ष होगा। अगर कहीं किसी को हेल्प करनी है तो वहाँ क्या करेंगे, डोनेट कर देंगे, तो इस तरह से उनका सहयोग तो होगा लेकिन अप्रत्यक्ष होगा, जबकि गाँव का सीधा चला जाएगा वहाँ, और अगर किसी को कुछ परेशानी है तो अपना पूरा सहयोग प्रत्यक्ष रूप से देगा।
इनका यहाँ का संपर्क क्षेत्र बड़ा होता है। सहिष्णुता की बात करें तो ये जो ग्रामीण होते हैं कम सहिष्णु होते हैं, जबकि जो नगर के लोग होते हैं वह अधिक सहिष्णु होते हैं। ठीक है, चलिए आगे बात करेंगे। यहाँ तक हो गया पूरा। अब हम करीब करीब समय हो चुका है 28 मिनट। सामाजिक संरचना, सामाजिक संरचना का जो टॉपिक है इस टॉपिक को और देख लेते हैं, उसके बाद फिर नेक्स्ट क्लास कल होगी। सामाजिक संरचना, देखिए क्या है सामाजिक संरचना, समाज की संरचना, समाज किस प्रकार से उसकी बनावट है, इसके बारे में आज हम बात करेंगे। तो समाज का वह रूप जिसमें विभिन्न व्यक्ति समूह एक दूसरे के साथ संगठित रूप से रहते हैं, वही तो समाज है। जब विभिन्न व्यक्ति समूह एक दूसरे के साथ संगठित रूप से रहते हैं तो वही सामाजिक संरचना होती है। ठीक है, सामाजिक संरचना में अब हम देखेंगे सामाजिक परिवर्तन। समाज में जो परिवर्तन हो रहे हैं उसको समझ लेते हैं। यहाँ पर कुछ लाइन है उनको पढ़ते हैं। देखिए, सामाजिक परिवर्तन की, सामाजिक परिवर्तन की प्रक्रिया एक प्रगतिशील प्रक्रिया होती है। समाज में परिवर्तन होगा, एक प्रगतिशील ये प्रक्रिया है, विकास की प्रक्रिया है। परिवर्तन जब ही होगा जब आप उसमें कुछ आप कहीं तर्क लगाओगे तभी परिवर्तन होगा। अनवरत ये चलती रहती है, परिवर्तन होता भी आ रहा है। अनवरत क्या है, चलती रहती है। भारतीय समाज में विभिन्न कालखंडों अर्थात प्राचीन काल, मध्यकाल, आधुनिक काल आदि में भी परिवर्तन होते रहे हैं। उनके रीति रिवाजों में भी परिवर्तन होते रहे हैं। समाज में विभिन्न प्रकार के जो पहले था वो फिर नहीं हुआ और जो अब है वह कल नहीं होगा। इस तरह के बहुत सारे परिवर्तन होते रहे हैं। सामाजिक परिवर्तन के अंतर्गत सामाजिक संरचना में बदलाव, रहन सहन, रीति रिवाज, वेशभूषा में भी बदलाव आदि को शामिल किया जाता है। फैशन बदलता है तो ये भी एक समाज का ही एक जो पहलू है जिसके अंतर्गत जो वस्त्र पहनने का यानी कि कपड़े पहनने का जो स्टाइल है चेंज होता रहता है। तो कहीं ना कहीं ये भी समाज का बदलता रूप होता है, सामाजिक परिवर्तन होता है। यह बदलाव प्राय कुछ कारकों के प्रभाव स्वरूप समाज में आते हैं जिसे सामाजिक परिवर्तन का कारक कहते हैं। सामाजिक परिवर्तन का क्या कहते हैं? कारक कहते हैं। सामाजिक परिवर्तन के आठ कारक यहाँ पर रखे गए हैं। उन आठ कारकों की हम बात कर लेते हैं। कौन कौन से हैं ये आठ कारक? देखिए, ये जो आठ कारक हैं, जो सामाजिक परिवर्तन के आठ कारक हैं, ये कौन कौन से हैं? एक भौतिक कारक, जैविक कारक, जनांकीय कारक और आर्थिक कारक। चार ये हो गए और चार हैं सांस्कृतिक कारक, मनोवैज्ञानिक कारक, राजनीतिक कारक और सूचना प्रौद्योगिकी कारक। तो आज हम इसी टॉपिक को करेंगे, कल फिर नेक्स्ट टॉपिक करेंगे।
तो भौगो जो भौगोलिक कारक हैं, अब हम इनके ऊपर चर्चा कर लेते हैं। तो भौगोलिक कारक कौन कौन से हैं? देखिए, भौगोलिक कारक को समझते हैं। समाज के जो परिवर्तन में महत्वपूर्ण कारक में सबसे पहले हम बात करने वाले हैं भौगोलिक कारक। भौगोलिक कारक में कहीं की जलवायु, किसी विशेष स्थान विशेष की जलवायु, पहाड़ पर्वत आदि जो भी जलवायु को परिवर्तित करने वाले कारण हैं, प्राकृतिक आपदाएँ आदि को इसमें शामिल किया जाता है। यदि मानकर चलिए कि कोई व्यक्ति ऐसे क्षेत्र का है या कोई एक समुदाय ऐसे क्षेत्र का है जहाँ पर जो एक पहाड़ी से संबंधित है, पहाड़ों से संबंधित है, तो उनका वहाँ का जो जो सांस्कृतिक यानी कि जो सामाजिक जो उनके रीति रिवाज हैं वह अलग हैं। लेकिन किसी कारणवश वहाँ पर प्राकृतिक आपदा आ जाती है तो वह लोग क्या करेंगे, वहाँ से उठेंगे और किसी ऐसे स्थान पर चले जाएँगे जहाँ की जो सामाजिक रीति रिवाज हैं वह उनसे अलग होंगे। लेकिन क्योंकि उनका जो स्थान है, भौगोलिक जो स्थिति है, अब उसमें परिवर्तन हो गया है। अब वहाँ पर क्या हो गया कि जो प्राकृतिक आपदा के कारण उनको वहाँ से हटना पड़ा, अपने घर मकानों को दूसरी जगह पर परिवर्तित करना पड़ा। इस वजह से वह जब एक स्थान से हटकर दूसरे स्थान पर जाएँगे तो वहाँ के रीति रिवाजों और उनके रीति रिवाजों का मिश्रण हो जाएगा। इस तरह से सामाजिक परिवर्तन उनका होगा। तो वहाँ जिस प्रकार से उनका रहन सहन था, उस रहन सहन में, उस वातावरण में भी परिवर्तन आएगा। तो इस तरह से सामाजिक परिवर्तन हो जाएगा। दूसरा कारण है जैविक कारक। जो दूसरा कारक है वह जैविक कारक है। जैविक कारक में उनको शामिल किया जाता है, जैसे कि किसी विशेष जलवायु में कहीं के जो लोग हैं उनकी लंबाई आदि जो कहीं ज़्यादा होती है, कहीं कम होती है, कहीं किसी का जो शारीरिक विकास अधिक होता है, किसी का कम होता है, किसी क्षेत्र विशेष का। तो जब ऐसे लोग आदि जहाँ पर जब अंतर्विवाह आदि होते हैं तो वहाँ पर जो उनकी जो जनसंख्या आने वाली जो पीढ़ियाँ हैं उनमें भी परिवर्तन देखने को मिलता है। तो इस तरह का जो परिवर्तन है वह भी सामाजिक परिवर्तन लाता है, समाज में परिवर्तन होता है। क्योंकि यहाँ पर जो देखा जाए तो जब परिवर्तन होगा, जब वंशानुगत परिवर्तन होता है तो वहाँ पर जो परिवर्तन है वह परिवर्तन क्या होगा, उनके शारीरिक रूप से परिवर्तन होगा। इससे उनके जो समाज है उस समाज में भी कहीं ना कहीं परिवर्तन देखने को मिलेगा। तो ये जैविक कारक भी महत्वपूर्ण होते हैं। जनांकीय कारक, देखिए जनसंख्या कहीं ना कहीं जो अपना प्रभाव डालती है किसी क्षेत्र विशेष में, जहाँ पर जनसंख्या अधिक है वहाँ उनके जनसंख्या अधिक होने के कारण जो जीवन निर्वहन के साधन हैं उनका सीमित होने के कारण कहीं ना कहीं परेशानियों का सामना करना पड़ेगा। और इन परेशानियों के सामने के कारण ही वह क्या होंगे, वह उनमें निर्धनता अधिक देखने को मिलेगी। वहीं जहां पर जनसंख्या अधिक है और संसाधन जनसंख्या कम है और संसाधन अधिक हैं, उन स्थानों पर जो जीवन है उनका जीवन उच्च जीवन मिलेगा, अच्छा जीवन मिलेगा, उनका जीवन स्तर अच्छा होगा। तो ये भी समाज को कहीं ना कहीं जो जनांकीय कारक हैं ये भी समाज को जो बदलने में अपना महत्वपूर्ण योगदान देते हैं, ये भी महत्वपूर्ण कारक हैं, कारण हैं। तो हम इनकी यहाँ पर बात कर रहे हैं। अब आते हैं आर्थिक कारक। देखिए आर्थिक कारक, क्योंकि अभी हमने बात की जब ग्रामीण और नगर नगर की बात की तो गांवों में जाति आदि के आधार पर स्तरीकरण होता है, जबकि नगरों में वर्ग आदि के आधार पर स्तरीकरण होता है। अब वह जो स्तर है उस स्तर में परिवर्तन जब नगरों में किस आधार पर हो रहा है, वो आधार पर हो रहा है उनके वर्ग के आधार पर। यदि कोई अच्छी इनकम लेता है, यानी कि किसी की अच्छी इनकम है, किसी का जी अच्छी इनकम है तो उसका जीवन स्तर उच्च है, वहीं जिसकी अच्छी इनकम नहीं है उसका जीवन स्तर निम्न है। तो ये आर्थिक कारण से जो निम्न स्तर के लोग हैं, जिनका जीवन स्तर निम्न है, तो वह उसी प्रकार के लोगों में उनके बीच में समाज बनेगा, उनका समाज बनेगा। और जबकि जो उच्च जीवन स्तर के लोग हैं उनके रहने का, बैठने का, खाने का ढंग अलग होता चला जाएगा। इस तरह से उनमें वहाँ आर्थिक कारक के कारण भी ये परिवर्तन देखने को मिलेगा और इस तरह से उस समाज में परिवर्तन होगा, वर्ग भेद होता चला जाएगा। सांस्कृतिक कारक, देखिए सांस्कृतिक कारक के बारे में हम जब बात कर रहे हैं तो सांस्कृतिक कारक क्या हो सकते हैं? सांस्कृतिक कारक जो है ये मूल्य आदि को महत्व दिया जाता है। लेकिन यदि हम बात करें कि कि जो हम बात कर रहे हैं सांस्कृतिक कारक की, तो सांस्कृतिक कारक में मूल्यों को महत्व दिया जाता है। लेकिन अब आप एक बात देखिए कि जब किसी की आर्थिक स्थिति अच्छी होती है तो वह उसके जीवन स्तर में परिवर्तन होगा, उनके जो मौलिक सिद्धांत हैं उन सिद्धांतों में भी परिवर्तन होगा, क्योंकि वहां उनका जो जीवन स्तर है वह जीवन स्तर बदल रहा है और उस जीवन स्तर के बदलने के कारण जो उनकी सांस्कृतिक मूल्य हैं उन मूल्यों में भी या तो गिरावट देखने को मिलेगी या उनका जो स्तर है उसमें सुधार देखने को मिलेगा। तो दोनों ही बात है, कुल मिलाकर ये महत्वपूर्ण कारक के रूप में काम आता है जो सामाजिक परिवर्तन का कारक रहता है। अब हम बात करेंगे मनोवैज्ञानिक कारक। तो देखिए मनोवैज्ञानिक कारक में क्या हो सकता है? मनोवैज्ञानिक तो मन सबसे बड़ी चीज है और मन एक ऐसा, आप मन को आप ऐसे समझ सकते हो कि अगर मन आपका कहीं ना कहीं हर्षित है, मतलब कहीं ना कहीं आप खुश हैं, तो वहाँ आप अच्छे अच्छे काम आपके मन में आएंगे। अगर आप पॉजिटिव हैं तो अच्छी अच्छी बातें आपके दिमाग में आएंगी। लेकिन वहीं अगर आपके मन में नेगेटिव थॉट्स आते हैं तो वहाँ आपका मन खराब होने से आपका विकास वहाँ रुक जाएगा, क्योंकि आपके अंदर तो नेगेटिव थॉट्स पहले ही आ चुके हैं, वो जो नकारात्मक विचार हैं वो पहले ही आ चुके हैं। तो कहीं ना कहीं जो मन है, यानी कि मनोवैज्ञानिक कारक हैं, वह किसी भी समाज को ऊपर उठाने या नीचे गिराने में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। मानकर चलिए किसी को गुस्सा बहुत आता है, तो गुस्सा कहाँ से आएगा? उसका मनोवैज्ञानिक कार-, कारण है। यदि गुस्सा आएगा तो उनके जो परिवार में आपस में क्या होगी, लड़ाई होगी। लड़ाई होने से क्या होंगे, जैसे कोई शादीशुदा है उनकी लड़ाई होती है तो क्या होगा, वहां पर उनके मध्य में जो संबंध विच्छेद के भी कारण बनेंगे, जिससे आने वाली जो उनकी पीढ़ियां हैं उन पर बहुत असर पड़ेगा। इस प्रकार से ये मनोवैज्ञानिक कारक भी आजकल बहुत कुछ जो ऐसे परिवार देखने को मिलते हैं जहाँ पर लोग अलग-अलग रहते हैं, उसका कारण तो यहाँ पर ये सामाजिक कारक के रूप में काम आता है। कहीं ना कहीं जो मनोवैज्ञानिक कारक है ये महत्वपूर्ण है। यदि मन से आप पूरी तरह से आपके अंदर एडजस्टमेंट की क्षमता है तब आप अपने परिवार को बचा सकते हो, अन्यथा आप नहीं बचा सकते। तो ये कहाँ से आएगा? आपके मनोवैज्ञानिक कारक के रूप में कार्य करेगा। राजनीतिक कारक, देखिए राजनीतिक कारक महत्वपूर्ण है। राजनीतिक कारक में अगर हम देखें तो पहले जो समाज था उस समाज में बहुत सारे ऐसे छुआछूत आदि उस समाज में फैले हुए थे। ये विकृतियां थीं जो फैली हुई थीं, जात पात के आधार पर बटे हुए थे और एक वर्ग को निम्न मानकर कहीं ना कहीं उनका शोषण किया जाता था। तो इस तरह की जो कुरीतियां चली आ रही थी, जैसे कि हम करें कि महिलाओं के खिलाफ भी कहीं ना कहीं जो सती प्रथा आदि चली आ रही थी, तो वहां पर जो बाल विवाह आदि हैं, तो ये समाज के लिए कहीं ना कहीं एक दयनीय स्थिति उत्पन्न करते थे और ये समाज सामाजिक गिरावट के रूप में आप इनको देख सकते थे। लेकिन जब सरकार के द्वारा नए नियम बनाए गए, उन नियमों को सबको मानना बाध्य हो गया। अगर नहीं मानते हैं तो कहीं ना कहीं जो कानून है उसके अंतर्गत उनको दंडित किया जा सकता है। तो कहीं ना कहीं ये धीरे धीरे समाज में परिवर्तन का मुख्य कारण बनता गया और इस प्रकार से जो सामाजिक परिवर्तन का जो महत्वपूर्ण कारण है वह एक राजनीतिक कारक भी यहाँ शामिल किया गया है। और जो अंतिम है वह सूचना प्रौद्योगिकी, सूचना प्रौद्योगिकी कारक है। देखिए सूचना प्रौद्योगिकी आज के समय में आप यदि किसी गांव में भी बैठे हुए हैं तब भी आपके पास में, आपके पास में आपका एंड्रॉयड फोन है।
आपके पास में कंप्यूटर है, आपके पास में टीवी है, और इन सब के माध्यम से आपको सरकार की जितनी योजनाएँ हैं उन योजनाओं के बारे में जानकारी होती है। जो नियम कानून है उन नियम कानूनों के बारे में जानकारी होती है। जो तकनीकी सुधार हुए हैं उन सुधारों के बारे में जानकारी होती है। कृषि के जो जो नए नए उपकरण आए हैं उन उपकरणों के बारे में जानकारी होती है। जो भी प्रौद्योगिकी में परिवर्तन हुए हैं उन सब के बारे में आपको जानकारी होती है। वो प्रौद्योगिकी जो टे, टेक्नोलॉजी है वो कहीं ना कहीं आपको, आपके समाज को बदलने का कार्य करती है। तो इस प्रकार से ये सामाजिक परिवर्तन के कारक के रूप में सूचना प्रौद्योगिकी को भी रखा गया है। तो कुल मिलाकर आज हमने इन सामाजिक परिवर्तन के आठ कारकों के बारे में बात की है। नेक्स्ट टॉपिक जो रहेगा सामाजिक परिवर्तन के प्रतिमान, और इस टॉपिक को हम कल आपके साथ में डिस्कस करेंगे। आई होप आपको ये क्लास अच्छी लगी होगी। नौ बजे ध्यान रखिए, नौ बजे हमारी जो लाइव क्लास रहेगी, और लाइव क्लास जो रहेगी वहाँ आपसे जो सामान्य अध्ययन है, सामान्य अध्ययन यानी कि जीएस से जीएस सेट टू होगा, वन कल हो चुका है, बीस प्रश्न आपके रहेंगे और 20 प्रश्नों के आप जल्दी, जितनी जल्दी आप जवाब दोगे वहां आप अपने जवाब दे सकते हो और अपनी देख सकते हो कि कैसी तैयारी चल रही है, वहां आपकी तैयारी इन्हेंस होगी। तो जरूर उस क्लास को ज्वाइन करें। मिलते हैं नौ बजे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।